नमस्कार दोस्तों, apnipost में आपका एक बार फिर से स्वागत है। Amitabh Bachchan 80 वर्ष के हो चुके हैं, लेकिन आज भी लोग इस बात को जानना चाहते हैं कि Amitabh Bachchan 80 वर्ष में भी इतने एनर्जेटिक कैसे हैं। आज हम आपको बताएंगे कि 80 साल की उम्र में भी वह किस मॉर्निंग रूटीन को फॉलो कर कर एनर्जेटिक बने रहते हैं। आपको बता दें कि 80 साल के Amitabh Bachchan जब स्क्रीन पर दिखते हैं तो उनकी एनर्जी का सामना युवा एक्टर्स भी नहीं कर पाते। आपको बता दें कि एनर्जेटिक होने के पीछे Amitabh Bachchan की सालों की मेहनत है, जिसे वह पूरी तन्मयता से पालन करते हैं। Amitabh Bachchan अपने मॉर्निंग रूटीन को लेकर बेहद स्ट्रिक्ट हैं, यानी कि दिन भर की ऊर्जावान बने रहने में ये मॉर्निंग रूटीन ही उनकी मदद करता है। Amitabh अपने दिन की शुरुआत वर्कआउट से करते हैं। वर्कआउट के दौरान ही वो एक सेब खाते हैं और खूब सारा पानी पीते हैं। आपको बता दें कि वह सुबह हल्का फुल्का जिम करने के बाद ब्रीदिंग एक्सरसाइज, योग और प्राणायाम करते हैं, जिसकी वजह से वह काफ़ी फिट रहते हैं। Amitabh ने अपने ब्लॉग में एक बार बताया था कि एक्सरसाइज करने के बाद वह 20 मिनट का वॉक करते हैं ताकि शरीर में ब्लड सर्कुलेशन सही बना रहे, और यही वह कारण है जिससे Amitabh Bachchan आज के समय में भी काफ़ी फिट है। Amitabh नाश्ते में दलिया, अंडा भुर्जी, दूध, प्रोटीन आदि लेते हैं। इसके बाद वो नारियल पानी, आंवले का जूस, तुलसी की पत्तियां, बादाम का सेवन करते हैं। आपको बता दें कि Amitabh ने अपने ब्लॉग में लिखा था कि इन सब के सेवन से वह प्रोबायोटिक गुण पाए जाते हैं, जिससे वह पाचन तंत्र को सही रख पाते हैं। और पाचन तंत्र अगर आपका सही है तो आप बढ़ती उम्र में भी खुद को फिट और एनर्जेटिक रख सकेंगे। आपको बता दें कि Amitabh Bachchan धूप में भी थोड़ा सुबह के वक्त पर टहलना पसंद करते हैं, इससे उनको रात में अच्छी नींद आती है। आपको बता दें कि Amitabh Bachchan बुजुर्ग तो हैं, लेकिन उनका शरीर काफ़ी जवान है। आपको बता दें कि vitamin D, vitamin B twelve से भरपूर भोजन करना उन्हें काफ़ी पसंद है, जिसमें सोया, बादाम, अंडा, दही आदि आते हैं। हम आशा करते हैं जानकारी आपको रोचक लगी होगी और आप इसे अपने मित्रों के साथ अवश्य शेयर करेंगे। दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल बटन को जरूर दबाएं। धन्यवाद।